सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप free fire गेम को खेलते हैं और जब भी आप अपनी free fire गेम को प्ले करते हैं आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आती है, Network Auto Reconnecting, नेटवर्क से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, आई मीन इंटरनेट से रिलेटेड। तो आपको क्या करना है इस प्रॉब्लम में आज मैं आपको बताने वाला हूँ इसका सॉल्यूशन। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो इसके लिए आपको क्या क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तीन सॉल्यूशंस हैं, उनको अप्लाई करेंगे तो मे भी हो सकता है आपका जो है फर्स्ट सॉल्यूशन में ही आपका काम बन जाए। तो सबसे पहला क्या करना है, आपको आना है अपने नोटिफिकेशन बार में, और या फिर आप सेटिंग में आ सकते हैं डायरेक्टली। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर एयरप्लेन मोड जो आपको देखने को मिलता है, जिसको आप फ्लाइट मोड भी बोलते हैं, अपने फ्लाइट मोड को आप जो है उसको एयरप्लेन मोड को ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद आप देखेंगे ऊपर से आपके नेटवर्क वगैरह चले जाएंगे और 10 सेकंड के बाद इसको फिर से बंद करिए। आपके नेटवर्क जो है रिफ्रेश होकर आएंगे। अगर इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी आपका इंटरनेट भी फिर से रिफ्रेश होकर चलने लगेगा। तो यहाँ से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी इंटरनेट से रिलेटेड। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है देन उसके बाद आपको डायरेक्टली सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद मैनेज ऐप्स है, मैनेज ऐप्स पर आइए। सर्च बार है, सर्च बार में आपको सर्च करना होगा free fire. ये free fire आ चुकी है, यहाँ पर इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर स्टोरेज है, स्टोरेज पर क्लिक करना है। नीचे क्लियर डेटा है, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और इसका क्लियर डेटा नहीं करना, आपको सिर्फ ओनली क्लियर कैशे करना है। क्लियर कैशे पर क्लिक करिए और इसको ओके कर दीजिए। इसका सिर्फ क्लियर कैशे करना है। देन उसके बाद आपको डायरेक्टली बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद आपको यहाँ पर एक और काम कर लेना है। सेटिंग में आना होगा आपको, स्क्रॉल करना है, यहाँ पर कनेक्टिंग एंड शेयरिंग देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। देन यहाँ पर आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है प्राइवेट डीएनएस, ये डीएनएस इस पर ओके करिए। ये आपको ऑफ होगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, या ऑटो हो, आपको private DNS provider host name है, इस पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर होस्ट नेम में आपको क्या लिखना है, D N S dot AdGuard dot com. ध्यान से देख लीजिए, आपको ये लिखना है private D N S provider host name के अंदर और सेव कर देना है। जैसे आप इसको सेव करेंगे देन बैक आ जाना है आपको। अब आपको जाकर अपनी जो है गेम को प्ले करना है, फिर आपको वो नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो गाइस बस आज के वीडियो में यही बताना था। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.